UGC NET JRF Hindi previous year solved question papers quick revision with Aarti Sharma. तो दोस्तों, अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं यहाँ दिसंबर 2012 का पेपर थर्ड। तो दोस्तों, हमारा पेपर थर्ड हिंदी दिसंबर 2012 कुछ इस तरह से है, ध्यान दीजिए। तो दोस्तों, हमारा यहाँ प्रश्न एक, अपभ्रंश का मुख्य छंद है। तो दोस्तों, मैंने पहले से ही आंसर हाईलाइट कर दिए हैं, लेकिन फिर भी मैं बताते चलूँगी आपको, ध्यान दीजिए। तो अपभ्रंश का मुख्य छंद जो रहा है दोस्तों, वो हमारा दोहा छंद रहा है। क्या रहा है? दोहा, दोहा छंद रहा है। ठीक है, तो दोस्तों हमारा इसका आंसर है दोहा। ठीक है, चलिए हम अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न दो, आगरा का बोली क्षेत्र है क्या? तो जहाँ आगरा है यानी कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में हमारा आगरा है और वहाँ पर जो बोली बोली जाती है वो दोस्तों हमारी ब्रज बोली है। ठीक है, तो इस तरह से हमारा प्रश्न दो का उत्तर है सी ऑप्शन, ब्रज। इसके बाद दोस्तों हमारी यहाँ पंक्ति है, ध्यान से सुनिए। पंडिये सैल संत बखाणई, पंडिये सैल संत बखाणई, देहिम बुद्ध बसंत न जानी, देहिम बुद्ध बसंत न जानी। दोस्तों प्रसिद्ध पंक्ति है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो ये किसकी है? सबरपा की पंक्ति है। ठीक है, तो आप याद रखेंगे इसको। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, परमात्म प्रकाश के रचनाकार कौन है? तो दोस्तों प्रश्न चार, परमात्म प्रकाश ये एक पुस्तक है, इसके रचनाकार पूछे गए हैं, तो इसका उत्तर है योगिंदर, योगिंदर या फिर जो इंदु, जो इंदु। ठीक है, योगिंदर कहो या जो इंदु कहो दोस्तों, बात एक ही है। ठीक है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। ठीक, हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, गोरखबाणी, गोरखबाणी के संपादक कौन है? तो दोस्तों इसके संपादक हैं पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल, पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल गोरखबाणी के संपादक हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। इसके बाद है दोस्तों हमारा प्रश्न छः, किस रचना का दूसरा नाम आल्ह खंड है? आल्हा खंड। तो दोस्तों परमाल रासो, परमाल रासो का दूसरा नाम क्या है हमारा? आल्ह खंड। ठीक है, और किसने लिखी है ये परमाल रासो और आल्ह खंड? तो जागनिक, जागनिक की रचना है परमाल रासो। ठीक है, आल्ह खंड इसका ही एक भाग है या फिर एक रूप है। ठीक, तो कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी। आगे चलते हैं हम।
प्रश्न सात हमारा प्रश्न सात है दोस्तों, सजन सकारे जाएंगे नैन मरेंगे रोए। कितनी प्यारी पंक्ति है दोस्तों, फिर से सुनिए। सजन सकारे जाएंगे नैन मरेंगे रोए, उक्त उक्ति उक, ये पंक्ति किसकी है, मतलब उक्ति किसकी है या पंक्ति किसकी है, क्या फर्क पड़ता है दोस्तों। तो यहाँ पर बस ध्यान रखिए, सजन सकारे जाएंगे नैन मरेंगे रोए, यह पंक्ति अमीर खुसरो की है। ठीक है, अमीर खुसरो की पंक्ति है। इसके बाद दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, अष्टछाप के कवि कौन है? ठीक है, तो अष्टछाप के कवि पूछा जा रहा है कि कौन से हैं, तो दोस्तों कुंभन दास, कुंभन दास हमारे अष्टछाप के कवि हैं। बाकी हरिदास नहीं है, हित हरिवंश भी नहीं है और प्रियदास भी नहीं है। हमारे सिर्फ कुंभन दास जो हैं वो हमारे अष्टछाप के कवि हैं और इनके अलावा बाकी सात कवि और हैं जिनके बारे में हम आगे आपसे चर्चा करेंगे। हमारा अगला प्रश्न है नौ, यहाँ एक पंक्ति है दोस्तों, ध्यान दीजिए। हेरी महातो दर्द दीवानी, हेरी महातो दर्द, दर्द मीन्स दर्द, महा मीन्स मैं, हेरी महातो दर्द दीवानी, दीवानी मीन्स दीवानी, महारा दर्द ना जानिया कोई, यानी मेरा दर्द कोई नहीं जानता। तो मैं तो दर्द की यानी दर्द की दीवानी हूँ, मेरा दर्द कोई नहीं जानता। ये पंक्ति किसकी है? तो दोस्तों मीराबाई की पंक्ति है, ध्यान रखेंगे आप। और हमारी अगली पंक्ति है दोस्तों प्रश्न दस की, मांगी के खैबो मसीत के सोइबो, मांगी के खैबो मसीत के सोइबो, लैबो को एक ना देबो को दो, यानी कि लेबो को एक ना और देवो देवो को दो, यानी कि मांगी के खैबो मसीत के सोइबो, यानी मांग कर खाता है और मसीत कर यानी खूब सोता है। ठीक है, ले लैबो को एक ना देबो को दो, यानी कि लेने का तो एक नहीं है, यानी किसी काम का तो है नहीं, बाकी दो उल्टा लेकर के हमसे और चला जाता है। तो ये पंक्ति किसकी है? तो दोस्तों तुलसीदास की रचना की किस कौन सी पंक्ति है? ठीक है, यानी किस रचना की पंक्ति है तुलसीदास की? तो दोस्तों कवितावली की पंक्ति है। ठीक है, तो ये खैबो सोइबो इस तरह की आए तो आप ब्रज भाषा समझ सकते हैं। वैसे तो तुलसीदास की अवधी भाषा का इस्तेमाल किया है, पर आप देख लेना कि कवितावली की भाषा कौन सी है। ठीक है, ब्रज है जहाँ तक है मेरा आइडिया है।
हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न ग्यारह, मुल्ला वजी की रचना है। मुल्ला वजी की रचना है कुतुब मुश्तरी। कुतुब मुश्तरी मुल्ला वजी की रचना है। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न बारह, प्रताप शाही की रचना नहीं है। दोस्तों नहीं वाले क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ा कीजिए, ठीक है, यहीं पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और आंसर गलत करके आ जाते हैं। तो दोस्तों प्रताप शाही की रचना नहीं है, यानी कि नवरस प्रताप शाही की रचना नहीं है। बाकी काव्य विलास और व्यंग्यार्थ कौमुदी और श्रृंगार मंजरी प्रताप शाही की रचनाएं हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न तेरह, छत्र प्रकाश। छत्र प्रकाश प्रबंध काव्य। पहली बात तो छत्र प्रकाश क्या है हमारा, एक प्रबंध काव्य है और इसके रचनाकार पूछे गए हैं तो कौन है? लाल कवि। लाल कवि इसके रचनाकार हैं। प्रश्न चौदह, प्रश्न चौदह है हमारा, निम्नलिखित में से कौन नीतिकार कवि नहीं है? निम्नलिखित में से कौन नीतिकार कवि नहीं है? तो दोस्तों गिरिधर दास जो हैं वो नीतिकार कवि नहीं है। यहाँ पे दोस्तों पूछा गया है प्रश्न पंद्रह में, निम्नलिखित में से किन लेखकों का संबंध फोर्ट विलियम कॉलेज से था? तो फोर्ट विलियम कॉलेज से किन लेखकों का हमारा संबंध था? तो दोस्तों लल्लू लाल का, लल्लू लाल और सदल मिश्र, ठीक है। तो लल्लू लाल और सदल मिश्र का संबंध जो था फोर्ट विलियम कॉलेज से था, ठीक है। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा प्रश्न सोलह, गारसा दा तासी। गारसा दा तासी नाम तो सुना ही होगा आपने, सबसे पहले इतिहासकार रहे हैं, ठीक है। हिंदुस्तानी साहित्य का इतिहास, हिंदुस्तानी साहित्य का इतिहास किस भाषा में लिखा? तो दोस्तों फ्रांसीसी, फ्रांसीसी कहो या फ्रेंच कहो, फ्रांसीसी कहो या फ्रेंच कहो, तो गारसा दा तासी ने हिंदुस्तानी साहित्य का इतिहास फ्रांसीसी भाषा में लिखा, ठीक है, यानी फ्रेंच भाषा में। प्रश्न सत्रह, दोस्तों प्रश्न सत्रह ध्यान दीजिए, अंग्रेजी सरकार की ओर से अदालत का कामकाज देश की प्रचलित भाषाओं में करने का इश्तेहारनामा किस सन में निकला? इश्तेहारनामा किस सन में निकला? तो दोस्तों सन 1836 में, सन 1836 में अंग्रेजी सरकार की ओर से अदालत के जो कामकाज थे उनकी देश की प्रचलित भाषा, प्रचलित भाषाओं में कामकाज करने का क्या था, इश्तिहारनामा निकला था, ठीक है।
बेहद खूबसूरत पंक्ति है दोस्तों, सुनिए ध्यान से। प्रश्न अठारह, लोगन कवित की वो खेल करी जानो है। यानी कह रहे हैं कि लोगों ने जो कविता करना है ना, वो तो खेल करना जाना है, ऐसा समझ रखा है कि कविता जो है वो एक प्रकार का खेल है। तो ये पंक्ति किसकी है? ये ऐसा ठाकुर ने कहा है, ये पंक्ति ठाकुर की है, ठीक है, ध्यान रखिए। प्रश्न 19 दोस्तों, इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास की है? तो दोस्तों कृष्ण गीतावली, कृष्ण गीतावली रचना जो है तुलसीदास की रचना है। प्रश्न 20 दोस्तों, पंक्ति है, ध्यान दीजिए। हिंदू मग पर पांव न रखेऊ, हिंदू मग पर पांव न रखेऊ, का जो बहुतई हिंदी भाकेऊ, का जो बहुतई हिंदी भाकेऊ। तो दोस्तों यह पंक्ति किसकी है? तो अगर आप ध्यान दें तो ये पंक्ति नूर मोहम्मद की है। आंसर आपके सामने, तो आप वैसे भी आप बता ही दोगे, लेकिन फिर भी मैं बोल देती हूँ जिससे आपको आसानी हो समझने में, ठीक है। प्रश्न 21 दोस्तों, कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम षट दर्शनी। फिर से सुनिए, कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम षट दर्शनी किसने कहा है? तो दोस्तों यह नाभादास की पंक्ति है। किसकी है? नाभादास की पंक्ति है। प्रश्न 22 है दोस्तों हमारा, इनमें से किसका समय सबसे पहले है? जो सबसे पहले आते हैं वो कौन थे? तो रैदास। रैदास का समय सबसे पहले है, इनके बाद बाकी सभी कवि आते हैं। प्रश्न 23, इनमें किसका समय सबसे बाद में आता है? तो दोस्तों पद्माकर का समय सबसे बाद में आता है। और ये इंपॉर्टेंट कवि हैं दोस्तों, ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, सबका अपना अपना महत्वपूर्ण रोल रहा है अपने अपने काव्य युग में, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान रखिए, सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ अभी पद्माकर की बात हुई है, तो आप सिर्फ अभी किस पर ध्यान देंगे? पद्माकर पे, ठीक है। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, इनमें से कौन सा नाटक भारतेंदु का नहीं है? कौन सा नाटक भारतेंदु का नहीं है? ध्यान रखना दोस्तों। तो भारत सौभाग्य, भारत सौभाग्य नाटक जो है भारतेंदु का नहीं है। बाकी भारत जननी, भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, ये सभी नाटक जो हैं भारतेंदु के हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न 25, इनमें कौन सी पत्रिका मासिक नहीं है? फिर से आ गया दोस्तों नहीं वाला क्वेश्चन। तो इनमें कौन सी पत्रिका जो है मासिक नहीं है? तो दोस्तों नागरी प्रचार प्रचारिणी पत्रिका जो है वो मासिक नहीं है। बाकी बाल बोधिनी, हिंदी प्रदीप, सरस्वती, ये क्या है हमारी मासिक पत्रिकाएं हैं, जबकि नागरी प्रचारिणी हमारी क्या है, ये मासिक पत्रिकाएं नहीं है। ठीक है, ध्यान रखना। प्रश्न उनतीस, निम्नलिखित में से दस द्वारे का पिंजरा, दस द्वारे का पिंजरा उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो दोस्तों अनामिका, अनामिका इस इनकी रचनाकार हैं। प्रश्न प्रश्न दोस्तों तीस, तो हमारा तीसवा प्रश्न है, कथा सतीसर, कथा सतीसर के लेखिका की लेखिका कौन है? तो दोस्तों चंद्रकांता, चंद्रकांता कथा सतीसर की लेखिका हैं। प्रश्न इकतीस, रस सूत्र, रस सूत्र के व्याख्याता यानी रस सूत्र की व्याख्या किसने की है? तो कौन कौन आचार्य रहे हैं? तो दोस्तों इसका उत्तर है बी, भट्ट लोलट, शंकुक, भट्ट नायक और अभिनव गुप्त। फिर से सुनिए, भट्ट लोलट, शंकुक, भट्ट नायक और अभिनव गुप्त, इन्होंने क्या किया है दोस्तों? रस सूत्र की व्याख्या की है। ठीक है दोस्तों, हमारा प्रश्न बत्तीस, हिंदी दैनिक समाचार सुधावर्षण, हिंदी दैनिक समाचार सुधावर्षण मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट, हमेशा कहीं ना कहीं आपको जरूर मिल जाएगी पेपर में, ऑप्शंस में मिल जाएगी या वन लाइनर में मिल जाएगी। ठीक है, तो ये मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो समाचार सुधावर्षण के संपादक कौन है? तो दोस्तों श्याम सुंदर सेन, श्याम सुंदर सेन जो है समाचार सुधावर्षण के संपादक हैं। प्रश्न बत्तीस दोस्तों, the new criticism, the new criticism पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों जॉन क्रोरेसम, जॉन क्रोरेसम यह कौन है? द न्यू क्रिटिसिज्म पुस्तक के लेखक हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिए आप।
ये, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, ठीक है, प्रश्न चौंतीस, writing and difference, writing and, तो यह पुस्तक किस आलोचक की है दोस्तों? तो जैक देरिदा। पिछली, पिछले प्रश्न पत्र में भी पूछा गया था, ठीक है ना, ऑफ ग्रामेटोलॉजी वो पुस्तक पूछी थी, ठीक है। यहाँ पे पूछी गई है राइटिंग एंड डिफरेंस, तो जैक देरिदा या जॉक देरिदा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों पैंतीसवां प्रश्न, साधारणीकरण, साधारणीकरण आत्मलंबनत्व धर्म का होता है। आत्म, आत्मलंब, फिर से सॉरी गलत बोल रही हूँ मैं, साधारणीकरण आलंबनत्व धर्म का होता है, आलंबनत्व, ठीक है। तो यह कथन किसका है? हमें कथन बताना है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है, ठीक है, ध्यान रखिए दोस्तों। प्रश्न छत्तीस, प्रश्न छत्तीस है हमारा, सुवरदान, सुवरदान के लेखक कौन है? तो दोस्तों रूप नारायण सोनकर, रूप नारायण सोनकर जो है उनकी रचना है सुवरदान। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न सैंतीस, अन्न है मेरे शब्द, अन्न है मेरे शब्द किस कवि की कृति है? तो दोस्तों एकांत श्रीवास्तव की कृति है अन्न है मेरे शब्द। प्रश्न अड़तीस दोस्तों, अनारो, अनारो किसका उपन्यास है? तो दोस्तों अनारो उपन्यास है हमारा मंजुल भगत का, मंजुल भगत का, ठीक है। प्रश्न उनतालीस, प्रश्न उनतालीस है दोस्तों हमारा, व्योमकेश दरवेश, व्योमकेश दरवेश किस विधा की रचना है? तो दोस्तों यह एक संस्मरण है। क्या है? संस्मरण है, ठीक है। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न चालीस, सुचरिता का संबंध, सुचरिता का संबंध किस उपन्यास से है? तो सुचरिता का उपन संबंध किस उपन्यास से है? तो दोस्तों बाणभट्ट की आत्मकथा, बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास से संबंधित है सुचरिता।
रचना काल की दृष्टि से निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम बताना है दोस्तों। प्रश्न नंबर इकतालीस, प्रश्न संख्या इकतालीस है। तो दोस्तों हमारा इसका सही उत्तर है उत्तर बी, यानी कि अगर हम बात करें दोस्तों रचना काल की दृष्टि से, ठीक है, रचनाओं का सही अनुक्रम बताना है, तो हमारी सबसे पहले कीर्ति पताका विद्यापति की, फिर रामचरितमानस तुलसीदास की, रामचंद्रिका केशवदास की और कृष्णायन। तो ये हमारी रचनाएं हैं कीर्ति पताका, रामचरितमानस, रामचंद्रिका और कृष्णायन। ठीक है, ये रचनाएं जो हैं हमारी रचना काल की दृष्टि से अनुक्रम में हैं। प्रश्न बयालीस दोस्तों, हमारा प्रश्न बयालीस है, रचना काल के आधार पर निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम बताइए। तो दोस्तों रचना काल के आधार पर हमारा निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम है, सबसे पहले साकेत, फिर कामायनी, उसके बाद कुरुक्षेत्र और फिर अंत में अंधा युग। ठीक है, सबसे पहले हमारी नंबर एक साकेत, फिर नंबर दो कामायनी, फिर नंबर तीन कुरुक्षेत्र और नंबर चार हमारा हो गया कौन सा, अंधा युग। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमारा यहाँ अगला प्रश्न है प्रश्न तैंतीस। हमारा प्रश्न तैंतीस, रचना काल की दृष्टि से निम्नलिखित ग्रंथों का सही अनुक्रम बताना है। तो दोस्तों सबसे पहले हमारा है मृगावती, उसके बाद है दोस्तों हमारा ज्ञानदीप, उसके बाद है इंद्रावती, ठीक है, फिर है हमारा अनुराग बासुरी जो कि नूर मोहम्मद का है। ठीक है, मृगावती, ज्ञानदीप, इंद्रावती और अंत में अनुराग बासुरी। ठीक है, कवियों का क्रम भी अगर आप याद रखेंगे ना तो भी रचनाओं के क्रम को आसानी से लगा पाएंगे। ठीक है, और बहुत ज़्यादा मतलब कोई घबराने वाली बात नहीं है दोस्तों, कुछ ही रचनाएं हैं जो बार बार रिपीट होती हैं। ठीक है, या तो शुरुआत की पूछ लेते हैं या अंत की पूछ लेते हैं। तो आप पहली और अंत की रचनाएं तो हमेशा याद रखिए, किसी भी युग की या किसी भी काल की रचनाएं हैं, आप पहली और अंत की तो हमेशा याद रखिए ही। ठीक है, वहीं से क्वेश्चन बनता है कि या तो शुरुआत की दो दे देंगे या फिर अंत की दो दे देंगे। ठीक है, एक आधी बीच की अगर पूछ ली जाए गलती से तो वो बात अलग है। ठीक है दोस्तों, यहाँ हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न पैंतालीस, बताना है कि रचना काल के आधार पर, रचना काल के आधार पर निम्नलिखित निबंध संग्रह का सही अनुक्रम क्या है। तो दोस्तों रचना काल के आधार पर हमारा सही उत्तर होगा हमारा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी हमारा सही उत्तर है दोस्तों। श्रृंखला की कड़ियाँ, ठीक है, अशोक के फूल, सही, अर्धनारीश्वर और आत्मनेपद। ठीक है, श्रृंखला की कड़ियाँ महादेवी वर्मा, अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी, अर्धनारीश्वर ये आपके विष्णु प्रभाकर, ठीक है, और ये हो गए हमारे आत्मनेपद। ठीक है, ये रचनाएं जो हैं रचना काल की दृष्टि से कालक्रमानुसार हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, अगले प्रश्न पर चलते हैं हम। प्रश्न छियालीस, तो प्रश्न छियालीस है, रचना काल की दृष्टि से निम्नलिखित उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? तो दोस्तों सबसे पहले हमारा परीक्षा गुरु आया था लाला श्रीनिवास दास का, फिर निसहाय हिंदू आया हमारा, ठीक है, उसके बाद आया हमारा ठेठ हिंदी के ठाठ, सही है, और अंत में हमारा देहाती दुनिया। ठीक है, इस तरह से हमारा परीक्षा गुरु सबसे पहले, फिर निसहाय हिंदू, फिर हमारा ठेठ हिंदी के ठाठ और अंत में देहाती दुनिया। ये हमारे रचना काल की दृष्टि से निम्नलिखित उपन्यासों का सही क्रम है। प्रश्न पचास, रचना काल के आधार पर प्रसाद के, किसके? प्रसाद के निम्नलिखित नाटकों का सही अनुक्रम बताना है। तो दोस्तों प्रसाद के नाटक बताने हैं हमें रचना काल के आधार पर। तो सबसे पहले राजश्री, ठीक है, राजश्री हो गया हमारा, फिर अजात शत्रु हो गया, चंद्रगुप्त हो गए और ये ध्रुव स्वामिनी। ठीक है, फिर से देख लीजिए आप, हमारे ये हो गए, फिर से देख लीजिए आप, ठीक है, मैं बता देती हूँ। राजश्री, ठीक है, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त और ध्रुव स्वामिनी, सही है ना। तो ये सभी रचना काल की दृष्टि से सही अनुक्रम में हैं। ठीक है दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न इक्यावन, रचना काल की दृष्टि से निम्नलिखित आत्मकथाओं का सही अनुक्रम। आत्मकथाओं का सही अनुक्रम पूछ रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अर्धकथा, फिर मेरी जीवन यात्रा, ठीक है, क्या भूलूं क्या याद करूं, टुकड़े टुकड़े दास्तां, टुकड़े टुकड़े दास्तां, ये सारी क्या है हमारी आत्मकथा हैं। ठीक है, और ये क्रमानुसार हैं। आप फिर से देख लीजिए एक बार ऑप्शंस में दोस्तों आपके सामने है। अर्धकथा, मेरी जीवन यात्रा, क्या भूलूं क्या याद करूं और टुकड़े टुकड़े दास्तां। ठीक है, इसके बाद है दोस्तों हमारा अगला प्रश्न बावन, रचना काल के आधार पर निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? तो दोस्तों सबसे पहले भारत भारती, फिर रसकलश, फिर उर्वशी, उसके बाद शंबूक। फिर से सुनिए, एक नंबर पे आ गई हमारी भारत भारती, ठीक है, मैथिली शरण गुप्त, फिर ये हम आ गई हमारी रसकलश, ठीक है, फिर आ गई उर्वशी, ठीक, उर्वशी, उसके बाद आ गए हमारे शंबुक, ठीक है ना। तो ये इस तरह से हमारा ये क्रम है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों तिरपनवा प्रश्न, रचना काल की दृष्टि से निराला, ठीक है, निराला की बात हो रही है, रचना काल की दृष्टि से निराला की निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? तो दोस्तों ऑप्शन डी, ऑप्शन डी यानी परिमल, तुलसीदास, नए पत्ते, आराधना, आराधना, ठीक है, परिमल, तुलसीदास, नए पत्ते, आराधना, ये हमारी क्या है, रचना काल की दृष्टि से निराला की कृतियां अनुक्रम में हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न चौवन, रचना काल के आधार पर निम्नलिखित उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? तो दोस्तों हमारा ऑप्शन ए पहली बात तो सही है। तो सबसे पहले सही अनुक्रम की बात देखेंगे तो राग दरबारी, ठीक है, उसके बाद धरती धन्ना अपना, उसके बाद महाभोज, और उसके बाद अंत में हमारा झीनी झीनी बिनी चदरिया, ठीक है। फिर से देख लीजिए एक बार, हमारा है ये हो गया राग दरबारी, धरती धन ना अपना, महाभोज, झीनी झीनी बिनी चदरिया, ठीक है ना। तो ये हमारे उपन्यासों का सही क्रम है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न पचपन दोस्तों, हिंदी भाषा के विकास का सही क्रम क्या है? तो हिंदी भाषा के विकास का हमें क्रम बताना है दोस्तों सही। तो हमारे सबसे पहले संस्कृत आई थी, ठीक है, पाली आई फिर बौद्ध के समय, ठीक है, ये हमारी प्राकृत, ठीक है, और ये हमारी अपभ्रंश, ठीक है, और उसके बाद आई हमारी क्या, हिंदी, सही है ना, हिंदी। तो हमारी हिंदी हजार ईस्वी में आई थी, ठीक है। तो इसका अगर हम हिंदी का आपसे पूछा जाए, हिंदी भाषा का आ, की परंपरा का विकास बताओ, ठीक है, तो संस्कृत सबसे पुरानी और सबसे पहली भाषा है, ठीक है, विश्व की पहली भाषा भी शायद मानी जाती है, ऋग्वेद जैसे पहली पुस्तक है और वो संस्कृत में रचित है, तो इस आधार पर संस्कृत सबसे पुरानी भाषा है। और फिर आती है दोस्तों हमारी पाली, जो कि बुद्ध समय की, बुद्ध के समय की भाषा है, ठीक है, और उसके बाद आती है प्राकृत, फिर अपभ्रंश और फिर अंत में हिंदी।
ठीक है ना, अंत में हिंदी। तो अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा। तो दोस्तों यहाँ पर प्रश्न छप्पन जिसमें स्थापना दी गई है, तो ए ऑप्शन ए ऑप्शन है जिसकी स्थापना है साहित्य सामूहिक अवचेतन का निषेध है। साहित्य सामूहिक अवचेतन का निषेध है। यहाँ पर तर्क है दोस्तों, क्योंकि साहित्य में क्योंकि साहित्य में सिर्फ व्यक्ति मन की अभिव्यक्ति होती है, क्योंकि साहित्य में सिर्फ व्यक्ति मन की अभिव्यक्ति होती है, क्या इसीलिए साहित्य सामूहिक अवचेतन का निषेध है? तो दोस्तों देखा जाए तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी, जिसमें कहा गया है कि ना तो ए ना तो आर, ये दोनों ही गलत हैं, यानी कि स्थापना भी गलत है और हमारा तर्क भी गलत है। ठीक है, तो ध्यान रखना दोस्तों आप। प्रश्न सत्तावन दोस्तों, प्रश्न सत्तावन है हमारा, स्थापना है, ध्यान दीजिए यहाँ पर दोस्तों। प्रश्न सत्तावन, विषमता और दुख, विषमता और दुख सुख का द्वंद्व विकास का मूलाधार है। सुख का द्वंद्व विकास का मूलाधार है, विषमता और दुख। ठीक है, तो यहाँ पर तर्क दिया जा रहा है दोस्तों, यहाँ पे तर्क है हमारा कि क्योंकि समता से विकास असंभव है। ठीक है, तो ये ए जो है वो सही है और जो आर है यानी जो हमारा तर्क है वो हमारा गलत है, यानी हमारी स्थापना सही है, विषमता और दुख सुख का द्वंद्व विकास का मूल आधार है, ये सही है। हमारी स्थापना और तर्क दोनों ही सही हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आता है हमारा प्रश्न उनसठ, स्थापना है दोस्तों, ध्यान से फिर से देखिए आप, ठीक है, मैं पढ़ देती हूँ आपके सामने। तो दोस्तों प्रश्न उनसठ है हमारा, स्थापना, हमारी स्थापना है दोस्तों, सौंदर्य बाहर की कोई वस्तु नहीं, सौंदर्य जो है वो बाहर की कोई वस्तु नहीं है, मन के भीतर की वस्तु है। और तर्क क्या है कि कारण है कि सौंदर्य की सस्ता सत्ता जो है, सौंदर्य की सत्ता मन के बाहर नहीं होती, सौंदर्य की सत्ता मन के बाहर नहीं होती। तो दोस्तों ऑप्शन सी सही, यानी कि स्थापना जो है वो हमारी सही है, यानी कि सौंदर्य बाहर की कोई वस्तु नहीं होती है, तो मन मन के भीतर की वस्तु है। ठीक है, और इसके बाद हमारा जो तर्क है वो गलत है। ठीक है, तो ध्यान देना दोस्तों।
अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न साठ। स्थापना है, नारीवाद का एक उद्देश्य पुरुष सत्ता का निषेध है। तर्क है हमारा, क्योंकि नारीवाद का एकमात्र उद्देश्य यही है। तो दोस्तों ऑप्शन ए यानी कि ए जो है यानी स्थापना हमारी सही है, नारीवाद का एक उद्देश्य पुरुष सत्ता का निषेध भी है, यानी पुरुषों के खिलाफ में ही तो नारी खड़ी होती है ना, ठीक है। तो पहले हमारी पुरुष सत्ता थी, आजकल हम देख रहे हैं कि किस तरह से नारियों ने अपने अधिकारों को समझना शुरू कर दिया है और अपने हक के लिए संघर्ष करना भी शुरू कर दिया है। तो यहीं से नारीवाद की शुरुआत होती है, ठीक है। तो और ये पुरुष सत्ता का निषेध है, ठीक। तो ये सही है। और तर्क क्या है, क्योंकि नारीवाद का एकमात्र उद्देश्य यही है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, एकमात्र उद्देश्य नहीं है, अपने सम्मान के लिए, अपने हक के लिए, अपने अधिकारों के लिए, ठीक है, अपनी ए, क्या बोलते हैं, समाज में सत्ता बनाने के लिए। बहुत सारे उद्देश्य हैं, कोई एक उद्देश्य नहीं है, ठीक है। तो इसलिए यह तर्क जो है वो गलत हो जाता है, ठीक है। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। प्रश्न इकसठ, प्रश्न इकसठ है दोस्तों हमारा स्थापना, यानी कि प्रेम ना बाड़ी उपजई प्रेम ना हाट बिकाए, प्रेम ना बाड़ी उपजई प्रेम ना हाट बिकाए, ये स्थापना है। और तर्क है हमारा, क्योंकि प्रेम दो कौड़ी का होता है, क्योंकि प्रेम जो है ना वो दो कौड़ी का होता है दोस्तों। क्या बात बात बोल रहे हैं देखो, तो इसका उत्तर यानी कि सी है, ठीक है, जिसमें कह रहे हैं कि ए जो है वो तो सही है, यानी कि जो स्थापना है हमारी प्रेम ना बाड़ी उपजई प्रेम ना हाट बिकाए, ठीक है, ये तो सही है, लेकिन जो हमारा तर्क है वो गलत है, ठीक है, तर्क हमारा गलत है। इसके बाद है अगला प्रश्न बासठ, प्रश्न बासठ जिसमें स्थापना दी गई है। तो स्थापना कुछ इस तरह से है, स्थायी स्थायी साहित्य जीवन की चिरंतन समस्याओं का समाधान है। जो स्थायी साहित्य है वो हमारे जीवन की चिरंतन समस्याओं का समाधान है। और तर्क क्या है कि क्योंकि स्थायी साहित्य का लोक जीवन की तात्कालिक समस्याओं से कोई संबंध नहीं होता, कोई संबंध नहीं होता। तो ये क्या है हमारा, अब देखो इसका उत्तर देखते हैं क्या है। तो इसका उत्तर है दोस्तों हमारा ऑप्शन सी, यानी कि कह रहे हैं कि जो हमारी स्थापना है वो तो सही है, ठीक है, और जो हमारा तर्क है वो हमारा गलत है, ठीक है। यानी कि स्थायी साहित्य जीवन का की चिरंतन समस्याओं का समाधान तो है, लेकिन जो तर्क है वो गलत है, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना।
प्रश्न तिरसठ दोस्तों, स्थापना ध्यान दीजिए, लोक हृदय में हृदय के लीन होने का नाम रस दशा है। लोक हृदय में हृदय के लीन होने का नाम रस दशा है, तर्क है हमारा। इसलिए साधारणीकरण के लिए कवि का लोकधर्मी होना आवश्यक नहीं है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन है हमारा ए, यानी कि ऑप्शन ए में जो हमारी स्थापना है वो तो सही है हमारी। ठीक है, स्थापना है जो वो तो हमारी सही है, लेकिन जो हमारा क्या कहेंगे तर्क है वो हमारा गलत है। ठीक है, तो दोस्तों आगे चलते हैं हम, ध्यान रखना आप। प्रश्न चौसठ, प्रश्न चौसठ है हमारा, स्थापना है दोस्तों, ध्यान दीजिए। ठीक है, स्थापना है हमारा, भारतेंदु युग आधुनिकता का प्रवेश द्वार है। भारतेंदु युग यानी कि आधुनिकता की जो शुरुआत मानी जाती है वो भारतेंदु युग से ही मानी जाती है दोस्तों। तो इसलिए कहा जा रहा है कि भारतेंदु युग आधुनिकता का प्रवेश द्वार है। और तर्क है दोस्तों, क्योंकि भारतेंदु युगीन कविता में मध्यकालीन भावबोध का नितांत अभाव है। ठीक है, फिर से सुनिए, क्या है कि क्योंकि भारतेंदु युगीन कविता में मध्यकालीन भावबोध का नितांत अभाव है, ठीक है, इसलिए तो यहाँ पर हमारा है ए सही, यानी कि ये हमारी स्थापना है जो सही है और जो हमारा तर्क है वो गलत है। ठीक है, आगे चलते हैं दोस्तों। प्रश्न पैंसठ है दोस्तों हमारा। ठीक है, प्रश्न पैंसठ, रस ब्रह्मास्वाद सहोदर है। रस ब्रह्मास्वाद सहोदर है, इसका तर्क अगर हम देखेंगे तो क्योंकि रस में लौकिक विषयों का सर्वथा तिरोभाव होता है, क्योंकि रस में लौकिक विषयों का सर्वथा तिरोभाव होता है, इसलिए रस क्या है, ब्रह्मा स्वाद है। तो दोस्तों उत्तर बी, इसमें भी स्थापना जो है वो सही है, लेकिन जो हमारा तर्क है वो गलत है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। प्रश्न छियासठ दोस्तों, निम्नलिखित कवियों को उनके काव्य संग्रहों के साथ सुमेलित कीजिए, यानी काव्य संग्रहों के साथ हमें सुमेलित करना है। तो दोस्तों बालकृष्ण शर्मा नवीन, बालकृष्ण शर्मा नवीन के का काव्य संग्रह कौन सा है?
तो दोस्तों बालकृष्ण शर्मा नवीन का काव्य संग्रह है हम विषपाई, हम विषपाई, ध्यान से देख लीजिए आप, ठीक है, हम विषपाई यानी कि ये वाला, ठीक है। इसके बाद है हमारा राम नरेश त्रिपाठी, राम नरेश त्रिपाठी का काव्य संग्रह है पथिक, ठीक है। माखनलाल चतुर्वेदी, माखनलाल चतुर्वेदी का है हमारा हिम तरंगिनी, हिम तरंगिनी, ठीक है दोस्तों। तो ये उत्तर है दोस्तों। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से देख लीजिए, प्रश्न प्रश्न <coughs> सड़सठ, ठीक है। तो सड़सठवां प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित साहित्यकारों को उनके साथ संपादित पत्रिकाओं के साथ सुमेलित कीजिए। तो पत्रिकाओं के साथ सुमेलित करना है दोस्तों, तो एक यानी भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है, इनकी पत्रिका बताते हैं, और फिर हैं अंबिका दत्त व्यास, और फिर हैं बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, और इनके बाद फिर हम देखेंगे, ठीक है। तो यानी कि तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर मैंने मिलान कर रखा है भारतेंदु हरिश्चंद्र एक ही, यानी कि इनकी पत्रिका है कवि वचन सुधा, ठीक है, और बी यानी अंबिका दत्त व्यास, अंबिका दत्त व्यास की है कौन सी, तो इनकी रचना है हमारी पीयूष प्रभा, ठीक है। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, इनकी है आदन आनंद कादम्बनी ऊपर, ठीक है, ध्यान देख ध्यान से देखिए, आनंद कादम्बिनी, ठीक है। और हमारा फिर डी डी ऑप्शन हमारा यानी कि बालकृष्ण भट्ट, इनकी पत्रिका है हिंदी प्रदीप, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारे आंसर आपके, ठीक है दोस्तों। हमारा अगला प्रश्न है, उपन्यासकारों को उनके उपन्यासों के साथ सुमेलित करना है, ठीक है। उपन्यासकारों को उपन्यास उपन्यासों के साथ सुमेलित करना है। तो दोस्तों आइए हम देखते हैं। हमारा पहला प्रश्न है भीष्म साहनी, भीष्म साहनी का उपन्यास है दोस्तों हमारा तमस, ठीक है, भीष्म साहनी का उपन्यास है हमारा तमस। इसके बाद आते हैं हमारे श्रीलाल शुक्ल, इनका उपन्यास है दोस्तों कटरा बी आरजू, कटरा बी आरजू, ये राही मासूम रजा का उपन्यास है। और अंत में आते हैं हमारे शिव प्रसाद सिंह, शिव प्रसाद सिंह, इनका उपन्यास है अलग अलग वैतरणी। कौन सा? अलग अलग वैतरणी। तो दोस्तों आप एक बार आंसर भी देख लीजिए जिससे आपको समझने में दिक्कत ना हो। ये ऑप्शन है दोस्तों, आप देख सकते हैं, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करके आप मुझे बता भी सकते हैं, ठीक।
प्रश्न उनहत्तर, निम्नलिखित आलोचनाएं आलोचना ग्रंथों को उनके आलोचकों के साथ सुमेलित करना है। तो दोस्तों ऑप्शन ए यानी कि रस मीमांसा किसकी पुस्तक है? आलोचनात्मक पुस्तक है रामचंद्र शुक्ल की। इसके बाद आते हैं नाथ संप्रदाय, तो इनकी कौन सी रचना है, ये किसकी रचना है? तो हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है। इसके बाद आते हैं हमारे आस्था और सौंदर्य, आस्था और सौंदर्य, तो ये किसकी रचना है दोस्तों? ये है रामविलास शर्मा की रचना। ठीक है, कौन सी? आस्था और सौंदर्य, बहुत बार पूछी गई है। प्रश्न डी, हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी, ये किसकी रचना है? तो दोस्तों नंद दुलारे वाजपेयी, नंद दुलारे वाजपेयी की रचना है। कौन सी? हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी। ठीक है दोस्तों, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, एक बार मैं ऑप्शंस आपके सामने ला देती हूँ, ठीक है, जिससे आपको दिक्कत ना हो, स्क्रीन स्क्रीन पर अच्छे से देख लो। चलते हैं दोस्तों अब हम अपने अगले प्रश्न पर। दोस्तों हमें यहाँ पर निम्नलिखित पात्रों को प्रश्न नंबर सत्तर, प्रश्न संख्या सत्तर, निम्नलिखित पात्रों को उनके उपन्यासों के साथ हमें सुमेलित करना है। तो दोस्तों गोबर, गोबर किस उपन्यास का पात्र है? तो दोस्तों अगर आपने प्रेमचंद्र का उपन्यास, प्रेमचंद का उपन्यास पढ़ा हो तो आपको याद होगा, अगर आपने पढ़ा हो तो आपको याद होगा कि गोदान, गोदान में पात्र है गोबर, ठीक है। और भुवन, भुवन आता है हमारा अगला पात्र जो कि किसमें है? नदी के द्वीप, किसका है ये? अज्ञेय का। इसके बाद आते हैं हमारे तीसरे कौन से? महामाया, महामाया ये पात्र हैं किसमें? बाण भट्ट की आत्मकथा, बाण भट्ट की आत्मकथा में, ठीक है। तो आप फिर से देख लो बाण भट्ट की आत्मकथा। इसके बाद आते हैं हमारे डी यानी कि कुमारगिरी, कुमारगिरी, कुमारगिरी किसके पात्र हैं? तो ये हैं चित्रलेखा, चित्रलेखा के पात्र हैं, ठीक है। एक बार आप उत्तर भी देख लीजिए जिससे आपको कोई परेशानी ना हो। चलते हैं अगले प्रश्न पर दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न इकहत्तर, यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि निम्नलिखित पात्रों को उनके काव्यों के साथ सुमेलित करना है। दोस्तों काव्यों के साथ हमें सुमेलित करना है, तो यानी कि काव्य, ये है काव्य, ठीक है, ये हो गई जी, ये कौन है? पात्रों को मिलाना है, ठीक है। तो पात्रों वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रियमवद किसमें थे? असाध्य वीणा, असाध्य वीणा, ठीक है, प्रियमवद बजाते हैं ना सितार, ठीक है, वीणा बजाते हैं जो। प्रश्न बी, कमला, कमला किसमें थी? तो कमला थी प्रलय की छाया में। इसके बाद आते हैं सी, औशी नरी, औशी नरी किसमें थी? उर्वशी में, ठीक है। फिर आती है अंत में हमारी नचिकेता, नचिकेता किसमें थी? तो नचिकेता था भैया आत्मजयी में, किसमें? आत्मजयी में, ध्यान रखिए। बाकी आप एक बार उत्तर भी देख लीजिए जिससे आपको दिक्कत ना हो।
ये रहे उत्तर, ठीक है। एक बार देख लीजिए स्क्रीन पर दोस्तों, प्रश्न संख्या बहत्तर। तो प्रश्न संख्या बहत्तर है हमारी, निम्नलिखित सिद्धांतों को उनके विचारकों के साथ सुमेलित कीजिए। तो दोस्तों यहाँ हम सुमेलित मैंने कर रखा है, तो आप देख सकते हैं कि हमारा क्या बोलते हैं, अभिव्यंजनावाद। अभिव्यंजनावाद किसका है? क्रोचे का, ठीक है। अभिजात्यवाद किसका है? टी एस इलियट का। अस्तित्ववाद किसका है? सार्त्र का। और विखंडनवाद किसका है? जैक डेरिडा या जॉक डेरिडा, ठीक है। तो आप याद रखिए, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा प्रश्न तिहत्तरवा, निम्नलिखित कहानीकारों को उनकी कहानियों के साथ सुमेलित कीजिए। यानी कि हमें कहानी कहानियों को उनके कहानीकारों के साथ सुमेलित करना है, ठीक है। तो दोस्तों हम देखेंगे कि सबसे पहले कौन है हमारे? फणीश्वर नाथ रेणु। फणीश्वर नाथ रेणु की कौन सी कहानी है? ठेस, ठीक है। और फिर आते हैं हमारे अमरकांत, इनकी बहुत ही प्रसिद्ध कहानी है अमरकांत की, दोपहर का भोजन। फिर आती है हमारी उषा प्रियंवदा, उषा प्रियंवदा। प्रश्न चौहत्तर, इसमें पूछा जा रहा है कि निबंध, देखिए अभी तक नहीं पूछा गया था लेकिन अब क्वेश्चन आ गया निबंध वाला भी, ठीक है। तो दोस्तों निबंध, तो दोस्तों यहाँ हम निबंधों को उनके निबंधकारों के साथ मिलाएंगे, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन ए यानी कि मजदूरी और प्रेम, मजदूरी और प्रेम निबंध किसका है? तो दोस्तों अध्यापक पूरण सिंह का निबंध है। इसके बाद कुटज जो कि बहुत ही प्रसिद्ध है, ठीक है। तो कुटज किसका है? तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। तो देखिए दोस्तों स्क्रीन पर देख लीजिए, कुटज जो है किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध है कुटज। इसके बाद आते हैं मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, यह निबंध किसका है? तो ये है विद्यानिवास मिश्र का। विद्यानिवास मिश्र का निबंध है मेरे राम का मुकुट भीग रहा है। इसके बाद है हमारा डी, लोभ और प्रीति। लोभ और प्रीति किसका है? तो दोस्तों ये रामचंद्र शुक्ल का निबंध है, ठीक है। याद रखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। तो देख लो दोस्तों एक बार स्क्रीन पर अपने सामने, ठीक है। बाकी इसका मैं आंसर भी आपको शो कर दे रही हूँ, तो आंसर भी आप देख लें, ठीक है। ये ठीक, चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न पिचहत्तर। तो निम्नलिखित उक्तियों को उनके लेखकों के साथ हमें मिलाना है, ठीक है। किसके साथ? लेखकों के साथ मिलाना है।
तो ये हमारी उक्तियां हो गई दोस्तों, ये लेखक, ठीक है। अब स्क्रीन आप देख लीजिए एक बार, तो स्क्रीन में आप देखिए कि ऑप्शन क्या-क्या हैं और उनके उत्तर क्या-क्या हैं, ठीक है। फिर हम डिस्कस करेंगे, एक बार देख लीजिए सारा ये, ठीक है। ये हमारा शुरू होता है ये प्रश्न पिचहत्तर, इसमें हमारा ए ऑप्शन यानी कि मैं उपन्यास को मानव चरित्र का चित्र समझता हूँ, मैं उपन्यास को मानव चरित्र का चित्र समझता हूँ, ये किसकी पंक्ति है? तो दोस्तों प्रेमचंद की पंक्ति है। इसके बाद है अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है, कितनी प्यारी पंक्ति है। अधिकार सुख और अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है, यह पंक्ति किसकी है? तो दोस्तों यह पंक्ति अगले प्रश्न पर, तो दोस्तों ये एक बार देख लीजिए, सारी पंक्तियां हैं, ठीक है। कोई अगर छूट भी गई हो तो इसका उत्तर देख लीजिए आप, ठीक। आगे चलते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आज के जो एग्जाम क्वेश्चंस हैं वो यहीं पर समाप्त होते हैं। अब हम अगले QUESTION PAPER के साथ आपके सामने आएंगे दोस्तों। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, ठीक है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं कोशिश करूंगी अगली बार से जो है वीडियो थोड़ा शॉर्ट हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले प्रश्न पत्र में, आपके साथ डिस्कस करेंगे, ठीक है। बहुत सारे प्रश्न। तो चलिए दोस्तों, quick revision with Aarti Sharma, like share और सब्सक्राइब जरूर जरूर करें अगर मेरा चैनल आपको पसंद आया है तो। अगर किसी तरह की कोई गलती है तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे मैं आगे की वीडियोस में अपनी गलतियों को सुधारने की कोशिश करूं। तो धन्यवाद दोस्तों, यहीं समाप्त करते हैं।